तो आज की जो वीडियो बहुत जादा special है, बहुत जादा helpful होने वाली है specially उन लोगों को जो अभी school में है या फिर जो अभी college में है और अगर जो आप school college में नहीं हो उसको पार कर चुके हो तो भी ये वीडियो आपके लिए बहुत जादा helpful है क्योंकि यहां पर मैंने आज आपको बता है कि ऐसी कौन सी चार jeans है जो आपके पास होनी चाहिए और ये वाला जो topic, especially इस topic के ओपर बहुत लोगों ने मेरे को message किये, instagram पे comments किये अगर जो आपके दिमाग में भी कोई topic है वीडियो के लिए या फिर अगर जो आप कोई question मुझसे पूछना चाहते हैं तो मेरे को instagram पे follow करके वहाँ पर मुझे message कर सकते क्योंकि वहाँ पर मैं one on one आपके message का answer दूँगा उसका solution बताऊंगा और अगर जो first time इस channel पर आए हो तो यहाँ पर मैं men's fashion, men's fitness और grooming से related बहुत सारी वीडियो जालता हूं तो याद से इस channel को subscribe कर देना बाकि आप बिना किसी विलंग के इस वीडियो को प्रारम्द करते हैं Let's get started अब जो fourth jeans जो आपके पास होनी चाहिए वो है white color की jeans यह जो है इसको आप casually ऐसी घुमने फिरने के लिए नहीं पहन सका इसके जो selling है वो बहुत जादा difficult है, बहुत जादा मुश्किल है क्योंकि इसको carry करना भी बहुत जादा मुश्किल है और यह आपको सिर्फ और सिर्फ occasions पे पहनना है, यानि कि अगर आप डेट पे जा रहे हो या आप किसी की ceremony पे जा रहे हो रिंग ceremony पे जा रहे हो, किसी की party में जा रहे हो, clubbing करने जा रहे हो तो यह उस occasion के लिए आपको white jeans पहननी है इसके साथ जो message करूंगा वो यह है कि आप shoes पहनो इसमें brown color के या फिर आप belly यानि कि जिसको हम loafers बोल देते हैं वो shoes आप इसके साथ white jeans के साथ try कर सकते हो black color के अब जो सबसे बड़ा challenge है कि T-shirt और shirt में आप कौन सा color पहन सकते हो तो यार maroon, black and blue इन तीनों color की shirt और T-shirt white के साथ जाती है इसके लावा आप अगर जो बहुत जाता experimental होने ही कोशिश करोगे तो शायद कभी-कभी यह बहुत आपको funny भी दिखा सकता है तो आपको जादा experiment white jeans के साथ नहीं करना है अब जो third jeans आपके पास होनी चाहिए वो है टाइब का look की अगर जो मैं बात करूं तो है ripped jeans यानि की toned up जिसको हम rugged jeans बोल देते हैं फटीवी jeans बोल देते हैं वो आपके पास होनी ज़रूरी है और उसमें जो cuts होते हों कहीं से भी होते हों चाहिए knees के पास से हो चाहिए आपके thighs के पास से हो क्योंकि ये jeans आपको बहुत ही जादा unique और बहुत जादा sexy बनने वाली है अब ये है मेरी jeans जो कि मैंने 3000 रुपे के लिए थी जारा से बाकि सस्ती भी मेरे पास है जो कि 1200 रुपे की इसलिए local market से आपको मिल जाती है अब नेक्स्ट कोशन है वो है कि यार कौन सी ब्रैंड की रिप जीन्स लेनी है दो रिप जीन्स यानिकि रगड जीन्स होती है उसके लिए एक ब्रैंड जिसको आँख बंद करके आपको ट्रस्ट करना है वो है जारा क्योंकि इतने ट्रेंडी और इतने ज्यादा फैशनेबल पैटन्स होते हैं इसमें तो जारा मैं आपको परसनली सजेस्ट करूंगा कि अगर जो आपको रगड जीन्स रिप्ड जीन्स लेनी है तो आप जारा से लो अब जो सेकंड नमबर के जीन्स है जो सेकंड जीन्स आपके पास होनी चाहिए वो है ब्ल्यू कलर की यानि कि डेनिम ब्ल्यू जीन्स आपके पास 110 परसंट होनी चाहिए डेनिम ब्ल्यू जीन्स अब से नहीं बहुत टाइम से लोग पहन रहे हैं यह कदर मुझे इसलिए बैस लगता है को ना तो यह बहुत जादा डार्क होता है और साथ में ही ना तो यह बहुत जादा यह बहुत सस्ता ब्रैंड है जीन्स के मामल में आपको वहां पर स्टाटिंग रेट जो है जीन्स का वह 1499 से स्टार्ट हो जाता है सबसे पहला कोशन यह होता है कि डेनिम ब्ल्यू जीन्स के साथ कौन सा कलर जादा अच्छा लगता है तो यह ब्लैक और वाइट यह दो मेर मेरे फेवरेट कलर हैं बट इसके अलावा इस पर कलर जैसे की ब्ल्यू ब्राउन भी बहुत ज्यादा सेक्सी लगते हैं अब नेक्स्ट कोशन है कि है कौन से कलर के शूज जो है अच्छे लगते हैं ब्ल्यू जीन्स के साथ तो यह देखो प्लेन सिंगल कलर के वाइट और ब्लैक शूज तो मतलब बहुत ज्यादा सेक्सी लगते हैं ब्ल्यू जीन्स के साथ बाकि अगर जो चैल्सी शूज यानि की चैल्सी बूर्स अगर पैनों के तो वह बहुत ही अलग लूग देदेगा आपको तो पहली जीन्स आपके पास होनी ही चाहिए वो है ब्लैक कलर क क्या जीन्स जो कि मेरा परसनल अफर्णब कलर है वे टेजनेबल दिखना चाहिए तो ब्लैक जीन्स आपके पास होनी ही चाहिए क्यूंकि ब्लैक एक इसका कलर च्ड़feld को शूटता है अब बहुत से बंदों के बहुत सारे सवाल भी रहते हैं तो वह सारे आज मैं किलिअski और ये है मेरी black jeans जो कि मैंने H&M की sales से ली थी और ये मेरे को around 1100 रोपे की पड़ी थी बाकि अगर जो local भी जब अगर जो आप लेने जाओगे black jeans तो वो आपको इतने के around ही मिलेगी अब सबसे पहले कोशन उठता है कि कौन सी brand की black jeans आपको लेनी चाहिए जो तो यार मेरी personal अगर जो मैं suggestion दूँ तो यार Zara, Wrangler, Flying Machine और H&M ये चार jeans के लिए मुझे personally अच्छे लगते हैं और इनका जो budget रहने वाला है वो 1900 से लेके 3000 तक के budget तक आपको बहुत इसली jeans मिल जाएगी इन brands की और अगर जो आपका जादा budget नहीं भी है तो 1200 में आपको local market से black jeans मिल जाती है इसका मतलब ये है कि यार पैसे वाले हो या पैसे वाले नहीं हो ये चीज़ मेंटर नहीं करती है अगर जो आपको fashionable दिखना है तो अब question उठता है कि black jeans के साथ क्या पहने यार black jeans एक smart casual occasion के लिए best है sneakers हो या boots हो कोई भी टाइप के shoes हो वो black के साथ बहुत अच्छे से जाते हैं और अगर जो आप office meeting में हो तो slim fit blazer आपको एक classy look देगा अब next question ये है कि यार कौन से color की t-shirt और shirt पहनो black jeans के साथ तो यार white, red, blue, green and purple ये best color है black jeans के साथ बाकी bright colors जैसे की yellow और orange I hope ये वीडियो आप सभी को अच्छे लगे होगी अगर जो ये वीडियो आपको जरा से भी अच्छे लगी है तो इस वीडियो को like कर देना इसको share कर देना अपने उन दोस्तों के साथ जिनका dressing sense बहुत वहियाद है तो उनके साथ इस वीडियो को share करके उनकी help कर सकते हो अगर जो आप चाहते हो कि मैं आपके किसी topic पर वीडियो बनाओ तो comment section मुझे बता सकते हैं कि किस topic पर मेरे को वीडियो बनानी चाहिए that's for today बाकी मिलते हैं आपसे next video में